नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है ओप्पो ब्रांड का है। आप देख सकते हैं बैक साइड में नीचे की तरफ ओप्पो की ब्रांडिंग है और मॉडल नंबर आपको बता देता हूं। मॉडल नंबर है oppo reno 8 5G। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है oppo reno 8 5G। Okay, और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं oppo reno 8 5G को unlock करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock और Password lockremove करने का सबसे इजी और बिल्कुल सटीक तरीका। तो दोस्तों अगर आपके पास भी oppo reno 8 5G है और आपके डिवाइस पे किसी भी टाइप का lock लगा हुआ है, जैसे कि Pattern Lock, पिन lock या Password lock, किसी भी टाइप का lock अगर आपके oppo reno 8 5G में लगा हुआ है और आप डिवाइस को unlock करना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे-बैठे आप अपने oppo reno 8 5G को unlock कर पाएंगे। डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या Password lock घर बैठे-बैठे withoutpc, without laptop बिल्कुल फ्री में रिमूव कर पाएंगे। ओके, तो यहाँ दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से Pattern Lock है। अब दोस्तों इस डिवाइस को unlock करने से पहले हम आ जाते हैं डिवाइस के राइट साइड में। डिवाइस के राइट साइड में आएंगे दोस्तों तो यहाँ आपको पावर unlock बटन देखने को मिलेगी और डिवाइस के लेफ्ट साइड में आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखेंगे आपको दो बटन्स देखने को मिलती है। सबसे ऊपर की तरफ देखिए वॉल्यूम अप और बिल्कुल नीचे की तरफ वॉल्यूम डाउन। ओके, अब दोस्तों इस डिवाइस को unlock करने का जो मेथड है, सबसे पहले वो मेथड इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा, उसके बाद ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। ओके, तो ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को unlock करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा। ओके, और जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है। आपको सिंपली करना ये दोस्तों कि ये जो लेफ्ट साइड में वॉल्यूम डाउन वाली बटन आप देख रहे हैं और ये पावर unlock बटन, ओके, आपको करना क्या है, वॉल्यूम डाउन और पावर unlock बटन, इन दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करके रखना है नियर अबाउट 5 सेकंड के लिए। ओके, 5 सेकंड के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और आपके डिस्प्ले पे ओप्पो का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे दोस्तों, जैसे ही आपकी डिवाइस ऑन होगी और ओप्पो का लोगो दिखेगा, आप तुरंत इन दोनों बटन यानी कि वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन से आप अपनी फिंगर तुरंत हटा लेंगे। ओके, और नियर अबाउट 5 सेकंड तक वेट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस oppo reno 8 5G पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। तो यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं अभी भी डिवाइस हमारी पूरी तरह से Pattern Lock है। ओके, मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ करना है। तो डिवाइस को पावर ऑफ करने के लिए आपको करना क्या होगा, वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को आप एक साथ प्रेस करेंगे तो आप सिंपल डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर पाएंगे। ओके, तो मैं सिंपली यहां से डिवाइस को पावर ऑफ कर लेता हूं।
ओके, डिवाइस हमारी पावर ऑफ हो गई। मेथड एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं दोस्तों। आपको सिंपली करना क्या है, वॉल्यूम डाउन और पावर unlock बटन, इन दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकंड के लिए। ओके, फाइव सेकंड के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और आपके डिस्प्ले पे ओप्पो का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे दोस्तों, जैसे ही आपकी डिवाइस ऑन होगी और ओप्पो का लोगो दिखेगा, आप तुरंत वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, और नियर अबाउट फाइव सेकंड तक वेट करेंगे ना तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस oppo reno 8 5G पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज़ मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। ओके, डिवाइस को मैंने पावर ऑफ किया है, ठीक है। तो अब देखिएगा, ये रहा वॉल्यूम डाउन और ये रहा पावर बटन। मैं क्या करूंगा, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करूंगा, फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे। अभी देखिएगा ओप्पो का लोगो दिखेगा, ये देखिए ओप्पो का लोगो दिखा। इन दोनों बटन से हम अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, और फाइव सेकंड तक वेट करिए तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस टोटली recoverymode पर एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली हमारी डिवाइस oppo reno 8 5G पूरी तरह से recoverymode पर एक्टिव हो चुकी है। और जब आपकी डिवाइस recoverymode पर एक्टिव होगी ना तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो दोस्तों डिवाइस हमारी टोटली recoverymode पर एक्टिव हो चुकी है। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। यहाँ पे दोस्तों अगर ध्यान देंगे तो ऊपर की तरफ चाइनीज लैंग्वेज है, लेकिन बिल्कुल नीचे की तरफ देखिए तो यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज है। ओके, हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो आपको सिंपल यहाँ इंग्लिश पे क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं सिंपल यहाँ इंग्लिश पे क्लिक करता हूँ। अब ये देखिए, जैसे ही मैंने इंग्लिश पे क्लिक किया तो यहाँ पे न्यू इंटरफेस आ गया। ऊपर की तरफ लिख के आ रहा है रिकवरी और नीचे की तरफ देखिए रिकवरी के ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहे हैं। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। यहाँ पे दोस्तों आपको डिवाइस को unlock करना है, डिवाइस का पैटर्न, पिन और Password lock break करना है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है, सबसे पहला ऑप्शन देखिए वाइप डेटा का। तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है वाइप डेटा वाले ऑप्शन पे। तो ये रहा वाइप डेटा। चलिए मैं सिंपल यहाँ वाइप डेटा पे क्लिक करता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने वाइप डेटा पे क्लिक किया तो ऊपर की तरफ लिख के आ रहा है वाइप डेटा और नीचे की तरफ लिख के आ रहा है फॉर्मेट डेटा। ओके, हमें डिवाइस को unlock करना है ना, इसलिए अब हमको सिंपली क्लिक करना होगा लास्ट वाले ऑप्शन पे, यानी कि फॉर्मेट डेटा वाले ऑप्शन पे। तो चलिए मैं सिंपल यहाँ फॉर्मेट डेटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने फॉर्मेट डेटा वाले ऑप्शन पे क्लिक किया तो ऊपर की तरफ लिख के आ रहा है फॉर्मेट डेटा और नीचे की तरफ देखिए, नीचे की तरफ लिखा है प्लीज इंटर वेरिफिकेशन कोड। और आगे देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको एक चार अंकों का कोड मिलेगा। कोड है दोस्तों फोर जीरो सेवन वन। ओके, एक चीज ध्यान दें दोस्तों, ये जो चार अंकों का कोड आप देख रहे हैं ये कोड कंटिन्यू चेंज होता रहता है। मेरे कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर यही सेम प्रोसेस जो मैं आपको बता रहा हूं, यही सेम प्रोसेस अगर आप अपनी डिवाइस में फॉलो करते हैं तो आपकी डिवाइस में ये जो चार अंकों का कोड है ना, ये चेंज होके आएगा। अगर सपोज करिए कि यही सेम प्रोसेस इसी डिवाइस में मैं दोबारा ट्राई करता हूं तो आप देखेंगे ये जो चार अंकों का कोड है ना, ये कोड चेंज हो जाएगा। चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं, ठीक है। तो अभी हम करेंगे क्या, यहां से बैक जाएंगे वाइप डेटा वाले ऑप्शन पे। तो बैक जाने के लिए ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं एरो है, तो मैं सिंपल इस एरो पे क्लिक करूंगा। अब ये देखिए दोस्तों, वाइप डेटा वाले ऑप्शन पे हम बैक आ चुके हैं, ठीक है। और अब देखिएगा, अब अगर मैं फिर से फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करूंगा तो आप देखिएगा जो चार अंकों का कोड है ना, वो कोड चेंज हो जाएगा। तो चलिए मैं फिर से यहाँ से फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, आप देख सकते हैं प्लीज़ इंटर वेरिफिकेशन कोड, और ये देखिए कोड चेंज हो गया। इस बार कोड है दोस्तों 3539। ओके, तो पूरा कहने का मतलब ये दोस्तों कि कोड को लेकर आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ये जो कोड आप देख रहे हैं ना, ये कोड कंटिन्यू चेंज होता रहता है, ठीक है। तो अभी आपको करना क्या है, अब आपको सिंपल ये जो कोड है आपको यहाँ से मैनुअली एंटर करना है। तो चलिए कोड एंटर कर लेते हैं। तो कोड है दोस्तों 35 और उसके बाद लास्ट में 39, तो यहाँ से 3 और उसके बाद 9। ओके, और ये देखिए दोस्तों, जैसे ये कोड मैंने एंटर किया तो फाइनली ये इंटरफेस आ गया। यहाँ ऊपर की तरफ लिख के आ रहा है फॉर्मेट डेटा, उसके बाद लिखा है all user data will be reset, और आपके पास दो ऑप्शन है, कैंसल और फॉर्मेट। ओके, आपको डिवाइस को unlock करना है ना, इसलिए आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना होगा फॉर्मेट वाले ऑप्शन पे। लेकिन एक मिनट रुक जाइए, डिवाइस को unlock करने के लिए आप जैसे ही यहाँ फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे आपके डिवाइस का अनलॉकिंग प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही सेकंड में आपकी डिवाइस पूरी तरह से unlock भी हो जाएगी। लेकिन ये चीज़ ध्यान में रखें दोस्तों, यहाँ आपके डिवाइस में जो भी डेटा है, जैसे कि आपका म्यूजिक, कॉन्टैक्ट, इमेज, वीडियोज़ या कोई भी अदर यूज़र डेटा, वो सारा का सारा डेटा यहाँ डिलीट हो जाता है। डेटा बचाने का कोई ऑप्शन भी नहीं है। अगर ऐसा कोई भी ऑप्शन होता तो इस वीडियो में मैं आपसे जरूर शेयर करता। ओके, तो चूंकि दोस्तों हमें डिवाइस को unlock करना है, इसका पैटर्न, पिन और Password lock break करना है, तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपको फॉर्मेट पे क्लिक करना होगा। तो ये रहा फॉर्मेट। चलिए मैं सिंपल यहाँ फॉर्मेट पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए वाइपिंग प्लीज वेट। आप देख सकते हैं दोस्तों नीचे की तरफ प्रोसेस होने लगा। और ये देखिए जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा दोस्तों, फाइनली आपको ये मैसेज आ जाएगा डेटा फॉर्मेटेड। ओके, और नीचे की तरफ देखिए ओके का ऑप्शन है। एक चीज ध्यान दें, डेटा फॉर्मेटेड का ऑप्शन आ गया, मतलब कि अब आपकी डिवाइस टोटली unlock हो चुकी है। अभी आपको करना क्या है, ओके पे क्लिक करना है। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं ओके का ऑप्शन है, तो आप सिंपल यहाँ ओके पे क्लिक करें। और जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे आपकी डिवाइस Oppo Reno 8 5G यहाँ पे रिबूट हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस हमारी रिबूट हो गई। ओके, और अब आप वेट करिए डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, चालू होने के लिए। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आपकी डिवाइस Oppo Reno 8 5G reboot होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी ना, तो आप देखिएगा आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं करेगा और फाइनली आपकी डिवाइस Oppo Reno 8 5G पूरी तरह से unlock हो जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं Oppo Reno 8 5G को unlock करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock और Password lock remove करने का सबसे इजी और बिल्कुल सटीक तरीका। आपको किसी लैपटॉप पीसी की जरूरत नहीं है। मेरी इस वीडियो को देखकर घर बैठे बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने Oppo Reno 8 5G को unlock कर पाएंगे, डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock और Password lock remove कर पाएंगे।
एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे ज़रूर सपोर्ट करिए, क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है। और प्लीज़ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन कंटिन्यू आपको मिलती रहे, तो इसके लिए आपको हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब करना होगा, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करना होगा। दोस्तों अगर आपके कोई सवाल है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप अपने सवाल और प्रॉब्लम हमसे ज़रूर शेयर करिए। आप अपने सवाल और प्रॉब्लम मुझसे शेयर करने के लिए आप हमारे यूट्यूब वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम टाइप करिए, मुझसे शेयर करिए, मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। आप चाहें दोस्तों तो इंस्टाग्राम के माध्यम से भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया हुआ है, तो वहां जाइए, मुझे फॉलो करिए और डायरेक्टली अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर करिए। मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। और ये देखिए दोस्तों, मैक्सिमम हमने एक से दो मिनट वेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट हुई और फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं डिवाइस हमारी रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। ओके, और आप देखिए दोस्तों, पहले डिवाइस हमारी Pattern Lock थी, लेकिन अभी देख सकते हैं दोस्तों यहाँ डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं कर रहा है। ओके, यानी कि हमारी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो चुकी है। चलिए मैं कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, तो एंड्रॉयड सेटअप करते हैं। तो इसके लिए सिंपली हमें क्लिक करना होगा ये जो ग्रीन कलर का एरो है इस एरो पे। ओके, उसके बाद यहाँ से आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करें। ओके, ये देखिए सेलेक्ट रीजन, तो यहाँ से आप अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लें। तो हमारी कंट्री इंडिया, तो यहाँ से मैं सिंपल अपनी कंट्री सेलेक्ट करूंगा। ओके, उसके बाद नीचे से सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ नीचे की तरफ एक बॉक्स है I have read and agree, तो आपको सिंपल इस बॉक्स को चेक करना है। ओके, उसके बाद नीचे से नेक्स्ट करना है। ओके, ये देखिए कनेक्ट टू वाईफाई का ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन को आपको सिंपल स्किप करना है। ऊपर की तरफ देखिए स्किप का ऑप्शन है, तो आप सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें। ओके, कुछ सेकंड वेट करें, उसके बाद नीचे से आपको सिंपल मोर पे क्लिक करना है। वंस अगेन आप मोर पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद एक्सेप्ट, ठीक है, ये देखिए साइन इन का ऑप्शन आ गया, तो इस ऑप्शन को भी आपको स्किप करना होगा। ऊपर की तरफ देख सकते हैं स्किप का ऑप्शन है, तो आप सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करिए। ओके, ये देखिए दोस्तों नेविगेशन है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, बटन और गेस्चर। आपको जो भी पसंद हो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मुझे बटन्स वाला पसंद है, तो मैं सिंपल ये बटन्स वाला सेलेक्ट करूंगा। ओके, उसके बाद नीचे से सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। ठीक है, ये देखिए unlock मेथड आ गया दोस्तों। तो यहां से आप चाहें तो अपने डिवाइस में पैटर्न, पिन, Password, फेस या फिंगर lock यहां से फिर से अप्लाई कर सकते हैं। ओके, फिलहाल के लिए इस ऑप्शन को मैं स्किप करने वाला हूं, तो ऊपर की तरफ देखिए स्किप का ऑप्शन है, तो मैं सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। ठीक है, यहां देखिए नीचे की तरफ बैक और डन, तो आपको सिंपल डन पे क्लिक करना है। ओके, और ये देखिए फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं वेलकम कलर ओएस, नीचे की तरफ आपको ग्रीन कलर का मिलता है गेट स्टार्टेड, तो आप सिंपल गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर दें।
ओके, और ये देखिए दोस्तों, कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके मैंने आपको दिखा दिया। फाइनली हमारी डिवाइस oppo reno 8 5G पूरी तरह से unlock हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। और दोस्तों आप देख सकते हैं अब डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं कर रहा है। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था oppo reno 8 5G को unlock करने का, यानी कि डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock और Password Lock Remove करने का। ये ट्रिक आपको कैसी लगी दोस्तों, कमेंट करके इस वीडियो के बारे में आप अपनी राय मुझसे जरूर शेयर करिएगा। वीडियो के लास्ट में दोस्तों एक बार फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन कंटिन्यू आपको मिलती रहे, तो इसके लिए आप हमारे YouTube Channel जल्दी से सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिए। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.